हेलो एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे। Shalini's Creations में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज है मकर संक्रांति और आप सभी को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएँ। और मकर संक्रांति के दिन ही एक बहुत अच्छा चीज़ भी होती है क्योंकि मेरे पापा का बर्थडे होता है आज, तो दो दो सेलिब्रेशन होते हैं। तो मम पापा का बर्थडे जो है वो हम लोग शाम को घर में ही सेलिब्रेट करेंगे क्योंकि बाहर नहीं जा सकते, बहुत ज़्यादा कोरोना फैला हुआ है। तो आज जो है वो मैं आपको बहुत ही सुंदर श्रृंगार दिखाने वाली हूँ। तो मैंने इस बार मकर संक्रांति पे एकदम बेबी पिंक कलर का ड्रेस बनाया है सारे भगवान जी के लिए। आज मैं आप लोगों के साथ लड्डू माधव और केशव का श्रृंगार शेयर करूँगी। और ड्रेस मैं सोच रही थी पहले जब मैंने बना ली संक्रांति के एक दिन पहले ही रात के एक डेढ़ बजे तक मैंने जो है वो कंप्लीट की है, तो मैंने बना ली। फिर मैं सोचा कि वीडियो आप लोगों के साथ पहले ड्रेस का शेयर करूँगी, लेकिन उतना टाइम ही नहीं बचा, तो सीधे श्रृंगार ही शेयर कर रही हूँ। तो ये मैं जो है वो चिकनकारी में जो है वो नेट पर चिकन का वर्क किया हुआ है। ये पिंक कलर का कपड़ा लेकर आई थी और ये जो है वो आप देख रहे हैं, ये जो डार्क पिंक है ये सीक्वेंस वाला कपड़ा लेकर आई थी मैं। लेकर ये किसी और चीज़ को बनाने के लिए लाई थी, मतलब मम्मी के लिए लाई थी कि उनके कपड़े भगवान जी के बनेंगे, लेकिन इसमें भी ज़्यादा अच्छा लगा कंट्रास्ट में, तो मैंने इसमें यूज़ कर लिया। और इस कलर का जो है वो हमारे भगवान पे कोई भी कपड़ा भी नहीं था, सारे भगवान में से किसी पे भी इस कलर का कोई कपड़ा नहीं था, तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है। केशव का ड्रेस जो है लहंगा मैंने बहुत सिंपल बनाया, इसमें कोई पाइपिंग नहीं लगाई है क्योंकि उतना ज़्यादा कपड़ा नहीं बचा था। और चोली पर मैंने उनकी जो ब्लाउज़ है वो बहुत अच्छी बनाई है, अभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी आगे। तो ज्वेलरी मैं बिल्कुल भी नई नहीं खरीद कर लाई हूँ क्योंकि इस बार हम बाहर कहीं नहीं जा रहे हैं, शॉप वगैरह पर भीड़ बहुत चल रही है और कोरोना भी अच्छे से इस समय फैल रहा है। और मेरे साथ मेरी बहन, उसके हस्बैंड, मम्मी पापा और उसका छोटा सा बेटा भी है, तो उसके वजह से जो है हम लोग कहीं निकल नहीं रहे हैं ज़्यादा, क्योंकि बच्चे को इस समय ज़्यादा रिस्क है, तो हमें बचाना है। हर चाहे आप लोग भी हों, कोई भी हो, ज़्यादा घर से ना निकलिए जब तक ज़रूरत ना हो। पर वही बात है कि कब तक इंसान ना निकले, पर वही है कि सेफ्टी भी हमारे हाथ में है, तो कोशिश करिएगा कि जितना कम निकल सके उतना ही निकले। तो मैंने ज्वेलरी किसी के लिए भी नई नहीं ख़रीदी है, वही पुरानी ज्वेलरी सबको पहना रही हूँ, मैचिंग की मिल गई थी तो वही पहना रही हूँ। अब होली के टाइम में मैं देखूँगी कभी जो है वो ज्वेलरी नई खरीदूँगी सारे भगवान जी के लिए। बाकी जो भी चीज़ें हैं मेरे पास ख़रीदी हुई नई जो रखी हुई है, मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था केशव के बर्थडे से पहले, वो सब कुछ मैं यूज़ कर लूँगी जो भी नया सामान है। लेकिन अभी मैं कुछ भी नया नहीं लेकर आई हूँ, सिर्फ ड्रेस ही जो है वो नई है। तो माधव की ड्रेस भी जो है वो मैंने इसी तरीके से बनाई है जैसे लड्डू की बनाई है। और इन दोनों ड्रेसेस में मैंने बुकरम नहीं लगाए हैं क्योंकि ये मैं बहुत ज़्यादा पहनाती हूँ। इस तरीके के ड्रेसेस मुझे लगता है ज़्यादा पहना सकते हैं बिना बुकरम के, क्योंकि ये धोने में बहुत ईजी होती है। पीछे पूरे में अस्तर लगाया है और कोई बुकरम वगैरह नहीं लगाया है।
बाकी कृष्ण राधा जी का श्रृंगार मैं आप लोग के साथ अगले वीडियो में शेयर करूँगी। बहुत ही सुंदर श्रृंगार हुआ है उनका और ज़रूर बताइएगा कि उनकी ड्रेस भी आप लोगों को कैसी लगी। और इयररिंग्स जो हैं वो मेरे पास रखे हुए थे नए, इस तरीके में काफ़ी सारे पेयर लेकर आई थी। तो मैंने वही जो है वो पहना दिए हैं और पगड़ी जो है वो माधव की नई है, ये वाली, ये फ़र्स्ट टाइम पहन रहे हैं। तो ये देखिए मैच कर गई है तो ये पगड़ी भी, पगड़ी मैं तीन चार ख़रीद कर ले आई थी जब भी मैं क्रॉफर्ड मार्केट गई थी, मैंने ब्लॉग भी शेयर किया था आप लोगों के साथ। तभी की ये जो है वो पगड़ी है तो मैंने आज इनको पहना दी है। और अभी भी मेरे पास वसंत पंचमी के लिए भी पगड़ी येलो कलर की रखी है। तो ये मैंने बनाया है केशव के लिए ब्लाउज़, जो कि पिंक पूरा ब्लाउज़ है। पाइपिंग मैंने इसमें डार्क पिंक कलर की वही सीक्वेंस वर्क वाले कपड़े की लगाई है। और स्लीव जो है वो फ्रिल वाली थोड़ी सी बना दी है उस कपड़े की। तो काफ़ी सुंदर सा ब्लाउज़ लग रहा है पहनाने के बाद, बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो कभी कभी इस तरीके के ब्लाउजेज़ में क्या होता है, आप ऐसे भी पहना सकते हैं, नीचे निक्कर वगैरह पहना के रखिए तो भी एक ड्रेस बन जाती है और अच्छा लगता है। थोड़ा सा अच्छा आने का मतलब ये तो ड्रेसेस के नीचे पहनाने का है, पर डेनिम वगैरह पहनाए हो तो अच्छा लगता है। तो ये मैंने लहंगा बनाया है केशव का और ये मैंने दो मीटर कपड़े में बनाया है, बहुत ज़्यादा घेर का नहीं बनाया है, लेकिन हाँ इसकी चौड़ाई जो है अर्ध जिसे कहते हैं वो बहुत ज़्यादा है। तो ड्रेसेस का आप देख रहे हैं कि बहुत दूर तक इसका वो आ रहा है घेरा, मंदिर से भी बाहर काफ़ी निकल रहा था। और पहले मैंने सोचा था केशव को मैं जो है वो गोल्डन कलर का सेट पहनाऊँगी, श्रृंगार करूँगी, पर इस ड्रेस के साथ बिल्कुल गोल्डन अच्छा ही नहीं लग रहा था। तो मैंने जो है वो सोचा कि पूरा जो है वो ये स्टोन वाला और सिल्वर कलर का पहनाती हूँ, उसमें इस ड्रेसेस पे ज़्यादा अच्छा लग रहा है इस ड्रेस पे। तो मैं एक सेट ख़रीद कर भी लाई थी, पर वो मैं आप लोगों के साथ नहीं शेयर कर पाई। वसंत पंचमी के टाइम पे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि वो कैसा लेकर आई हूँ। वो मैंने पहले पहना के देखा पर वो नहीं अच्छा लगा इस ड्रेस पे, तो मैंने ये पहना दिया। और कमर में पहना दिया है कमरबंद, जो कि एक माला है माता रानी की, वो मैंने पहना दी है। अब हम जल्दी से इनकी पग बना लेते हैं। तो मैंने कैमरा की सेटिंग थोड़ी सी ऐसी की है जो आप लोगों को भी अच्छे से दिखे, क्योंकि कई बार ये ऐसा होता है जो कि मैं देखती हूँ कि जब मैं पग बनाती हूँ तो मैं ही सामने आ जाती हूँ और नहीं बन पाता है, क्योंकि पग बनाने के लिए मेरा सामने खड़ा होना बहुत ज़रूरी है। मतलब केशव मेरे फेस के सामने होने चाहिए तभी मैं पग बना सकती हूँ। कोई भी भगवान जी हो, पग तभी बन पाती है अच्छी, अदरवाइज़ साइड से बनाऊँगी तो मेरे को दिखेगा नहीं अच्छे से, तो वो नहीं बन पाती है। और अभी इसीलिए मैंने कैमरा थोड़ा सा साइड में कर दिया है। तो जल्दी से जो है वो केशव की पग बना लेते हैं। और एक क्लिपिंग पता नहीं क्यों वो इसमें रिकॉर्ड ही नहीं हो पाया, जबकि ये सारा एक साथ ही रिकॉर्ड हो रहा था, पर वो छोटा सा पार्ट रिकॉर्ड नहीं हो पाया जिसमें ये मैंने फ्लावर लगाए थे। और ये जो है मैंने कपड़ा अलग से लगाया था, ये जो इनके स्लीव्स वगैरह में लगाई, ये वही सीक्वेंस वाला कपड़ा ही मैंने थोड़ा सा ऐड ऑन किया था उसमें पग में। और ये जो फ्लावर देख रहे हैं ये हेयर बैंड हैं, ये मैं लेकर आई थी। और इसी को मैंने जो है वो सर पे डेकोरेट कर दिया, जो कि बहुत सुंदर लग रहा है। बड़े बड़े इसमें फ्लावर लगे हुए थे तो हेयर बैंड वाला हिस्सा पीछे चला गया है और ये फ्लावर पूरा दिख रहे हैं। और लगा दिया है ये एक नेकलेस जो कि बेहद ही खूबसूरत लग रहा है। तो हमारे केशव जो हैं वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुके हैं। इयररिंग्स भी मैंने पिंक पहनाए हैं और मेहंदी लगा देंगे, कलंगी लगा देंगे। तो केशव रेडी हो चुके हैं। आपको ड्रेस कैसा लगा ज़रूर बताइएगा और श्रृंगार कैसा लगा वो भी ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आपको आज का श्रृंगार पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अब हम जो है वो अपने कान्हा जी को दे देंगे पतंग। आ, किस किस ने कैसा सेलिब्रेट किया है मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। बस श्रृंगार कंप्लीट हो चुका है और देखिए सारी चीज़ें मैचिंग की मिल गई हैं। ये रखी है उनकी चरखी और पतंग भी जो है मेरे पापा लेकर आए थे, तो इस बारी मैंने बहुत पतंगें नहीं ली है, एक ही पतंग ली है क्योंकि मैं जा नहीं पाई थी मार्केट। तो जो है वो एक पतंग लेकर आए हैं पापा, काफ़ी बड़ी सी है, वही हमने रख दी है। और ये जो है वो लगी है चरखी। तो मैं आपको सबको ये सबके दर्शन करवा देती हूँ और राधा कृष्ण जी के दर्शन अगले वीडियो में करवाऊँगी क्योंकि श्रृंगार दिखाऊँगी। बस मिलती हूँ आपको अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा, राधे राधे। सब लोग अपना ख्याल रखिए, जय श्री कृष्णा।